Hello everyone, welcome to course. आज मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हम अपनी होस्टिंग पर वर्डप्रेस इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके लिए हमें अपना जो होस्टिंग प्रोवाइडर का वेबसाइट पर एंटर करना होगा। जैसे हमने जो अपनी होस्टिंग है वो नेमचीप से बाय किया हुआ, तो हम इसके ऊपर विजिट करते हैं। चलिए यहाँ पर हम ब्राउज़र पर जाकर क्लिक करते हैं। अगर आपने किसी अदर होस्टिंग प्रोवाइडर से जो होस्टिंग बाय किया हुआ है तो आपको उस आपको उसका सी पैनल के जो है क्रेडेंशियल आपको आपकी ईमेल में मिल जाएंगे। वहाँ से आपको लॉगिन करना है और आपको आपका यूज़र इंटरफेस जो है आपकी होस्टिंग प्रोवाइडर का कुछ अलग भी हो सकता है, तो आपको उसके अकॉर्डिंग ही जो है उसको लॉगिन करना है और उसके ऊपर आपको वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम पड़ता है तो आप अपनी चैट सपोर्ट टीम से इसकी हेल्प भी ले सकते हैं वर्डप्रेस को इंस्टॉल करने के लिए। तो चलिए हम यहाँ पर नेमचीप पर कैसे वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है जानते हैं। यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम साइन इन कर लेते हैं। साइन इन करने के बाद देखिए हमारे पास इसका डैशबोर्ड ओपन हो चुका है। डैशबोर्ड डैशबोर्ड ओपन होने के बाद हम यहाँ पर डोमेन लिस्ट पर क्लिक करते हैं। डोमेन लिस्ट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए हमें मैनेज पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए बटन बना हुआ है मैनेज का, यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए आपके सामने ये डोमेन, प्रोडक्ट और sharing and transfer advance D N S का जो है ऑप्शन दे रहा है। यहाँ हमें प्रोडक्ट पर क्लिक करना है। प्रोडक्ट पर क्लिक करने के बाद देखिए हमने जो है स्टेलर का एक पैकेज परचेज़ किया था अपनी होस्टिंग के लिए। यहाँ पर साइट पर देखिए एक मैनेज नाम का आगे आइकन आ रहा है, तो हमें गो टू सी पैनल पर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए गो टू सी पैनल आ रहा है। ड्रॉप डाउन मेन्यू पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए गो टू सी पैनल आ जाएगा। तो सी पैनल के ज़रिए हम अपनी जो है वर्डप्रेस के अंदर लॉगिन कर सकते हैं। आपको इसके क्रेडेंशियल आपकी जो ईमेल में आ, मिले होंगे जहां से आपने होस्टिंग जो है बाय की है। तो हमने यहाँ नेमचीप से बाय की है, तो हमारा इस प्रकार जहाँ पर लॉगिन हो रहा है। तो हम चलिए यहाँ पर अभी गो टू सी पैनल पर क्लिक करते हैं। गो टू सी पैनल, जब हम सी पैनल के अंदर एंटर हो जाते हैं तो देखिए यहाँ पर अलग अलग ऑप्शंस आ रहे हैं। यहाँ पर हमें अभी जो है अपना वर्डप्रेस इंस्टॉल करना है, तो उसको हमने देखते हैं कहाँ पर है वो। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं। देखिए यहाँ पर WordPress manage by Softaculous, हमें ये सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। चलिए देखिए हमारा जो अभी सॉफ्टाक्लूज के अंदर हम विजिट कर गए हैं, यहाँ पर उसके अलग अलग ऑप्शंस दे रहे हैं। यहाँ पर अभी हमें इंस्टॉल now पर क्लिक करना है।
देखिए आगे यहाँ पर और जो ऑप्शंस ओपन हो गए, ये इसका लेटेस्ट वर्जन है five point four point two, हमें यही रखना है। और यहाँ पर हमें देखिए अभी एक चीज़ मेन इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर हमें H T T P slash W W select करना है या H T T P S W W select करना है। जो H T T P S है वो हमारा जो है main S S S L certificate का है। अगर आपको एस एस एल सर्टिफिकेट जो है इंटीग्रेट किया हुआ है तो आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है, लास्ट वाला H T T P S. अगर आपने नहीं इंस्टॉल किया हुआ, इंटीग्रेट नहीं किया हुआ एस एस एल सर्टिफिकेट, तो आपको H T T P W W W select करना है। अगर आप बाय गलती से H T T P S install H T T P S को सिलेक्ट कर लेते हैं पर आपने जो है S S L certificate integrate नहीं किया हुआ, तो यहाँ पर आपको नीचे ये एरर देगा। लेकिन हमारा यहाँ पर जो है S S L certificate already integrated है, तो हमें ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है। और यहाँ पर हमारा जो है जो डोमेन नेम रहेगा, यहाँ पर हमें इसको ब्लैंक करना है। अगर डब्ल्यू पी लिखा हुआ है तो हमें उसको डिलीट कर देना है, तो हमें यहाँ पर यही सिलेक्ट करना है। हमारा यहाँ पर देखिए अभी इंस्टॉल नहीं है, तो हम अभी ये H T T P W W select कर लेते हैं। तो देखिए हमारा जो एरर है अभी रिमूव हो गया है, अभी हमारा भी इंटीग्रेट नहीं हुआ हुआ। तो चलिए आगे हम यहाँ पर साइट नेम दे देते हैं। हमारा जो साइट नेम है ई कॉमर्स लर्नर, और साइट जो है बिजनेस कर देते हैं हम, डिस्क्रिप्शन जो है बिजनेस वेबसाइट कर देते हैं। आगे ऑप्शन पर चलते हैं हम। यहाँ पर देखिए हम जो है अपना आ, इसको यूज़र नेम दे देते हैं। यहाँ पर हमने जो यूज़र नेम दे दिया है और पासवर्ड दे देते हैं हम इसको। तो हमारा जो यहाँ पर ईमेल जो रहेगा admin at the rate e commerce learners dot com रहेगा। अगर आपका अपना जीमेल का ईमेल भी है आप उसको भी डाल सकते हैं इसमें। बाकी सब ऑप्शन एज it is ही रहेगा। ये सारी आपको एक बार ऑप्शंस चेक कर लेनी है, कोई इसमें कोई कमी तो नहीं रह गई। चलिए हम आगे प्रोसीड करते हैं। यहाँ पर इंस्टॉल कर देते हैं।
यहाँ पर इंस्टॉल करने के बाद हम इसको सेव रख लेते हैं ताकि हमें फ्यूचर में इसका लॉगिन करने के लिए टाइप ना करना पड़े और अपने आप ये इंस्टॉल हो जाएगा। देखिए अभी ये जो हमारा वर्डप्रेस है इंस्टॉल हो चुका है। तो अभी हमें क्या करना है, सिंपल यहाँ पर क्लिक करना है एडमिन एडमिनिस्ट्रेटिव you R L पर, या फिर हम सिंपल ऐसे भी आ, अपना जो है e commerce learners dot com oblique W P hyphen admin से लॉगिन कर सकते हैं।